हाई मैं धनाजे गुमार डारेक्टर और मेंटर क्लासेज बाढ़ जैसा कि हमने आपको बताया था कि अभी मेंटर क्लासेज के दौरा आपको टेलीग्राम पे सुबह साम ऑनलाइन लाइफ की उचल रहा है तो हमने भूलत था कि तीन तारिक से हम लोग जो है यूटूब पे क आज का वीडियो बनाएंगे तो जैसे जैसे आपका चॉइस हो का हम लोग लगभग 15 चैप्टर कभर कर लेंगे डियूरिंग लोग डाउन यानि तिल जून तक तो उसमें हम लोग आज पाहले टॉपिक जो लिये हैं वह हमारा साधहारन ब्याद सिंपल इंट्रेस्ट तो और क्या होता है और हमारे लिए रेट होता है यानि दर होता है और क्या होता है समय होता है समय को टी से भी सुचित किया जाता है कहीं कहीं आप देखेंगे उसको एन से भी सुचित किया जाता है डज़ट मैटर है तो आम तोर पी जो साधारन ब्याज होता है हमारा यानि एससाइ यानि सिम्पल इंट्रेश्ट क्या होता है पी इंटू निया विले समय ऑड तो तो फिर जैसे माली आपको सब्बूस कीजिए आपको टी निकाल लाता तो क्या निकालते है एसाई याली सिंपल इंट्रेश याली साध्यारन ब्याज गुने सो बटे मुल्धन गुने समय के एक हैि एक और साव कॉं था आपका कुकि है किसको पोइथे ब्यूंत करते हैं या करती हैं आप लोगं कानी में तो किनो किसको करते हैं जो ठाइन आप दिते या जो धन जालाता है जिस सब्सक्राइब अप्रवार बैंग्लिन जो लोग थ्यां से सुनेंगे तो मुल्धन और इस मिस्धन को तो एकॉर्णिंग कोस्टन जब आप आएंगे या हम लोग आज पढ़ेंगे तो इस मिजदन को डेः धन भी कहा जाता है देः जिवा या कभी-कभी आप देखते को कुस्टन में लिखा लाता है कि कितना हो जाएगा तो यह जो हो जाएगा जो टर्म है वह भी टर्म मिजद नहीं है बाकि आप लोग जानते हैं साधारन व्याज किसे करते हैं अच्छे से पता है आप लोग को तो इस बेसिक पॉइंट के बाद जो है हम लोग सीधे सीधे टाइम चुटी करते हैं यूटूब पर लंबा वीडियो फिर चला जाता फिर बच्चे इंट्रेश्ट नहीं लिए बात है हैं तो टाइम नहीं कंजीव करते हैं लोग सीधे सीधे टाइप पहुंचते हैं कि साधारन व्याज में जो time तो ताम में जो ठाइप पुछा जाता है वो टाइप क्या होता है ठीक है जो किसली आमने बुक का भी वेवस्था किया है ताकि कि अगर बुक से भी कोई दिक्कत हो कोई क्वेश्चन यहां से भी करना हो तो हम लोग यहीं पर देख लेंगे ठीक है तो भूख भी आम लोग इ यह ज़ो आढ़क कर शाहां तो आप लोग चाहेंगा लेंगे तो आप निकाल सकते हैं और तो वो question जो आता है हमारा वो आता है किस्त पर आधारित प्रस्म किस्त पर आधारित प्रस्म problem based on installment problem based on installment है ठीक है इसको हम लोग 2 पार्ट वीडियो मना देंगा थोड़ा छोड़ा रहे गाए तो जादा होगा जब हम लोग बात करते हैं है तो आप आरम इस बात को समझ सकते हैं प्रॉब्लम बेचलन सब्सक्राइब कोई समान खरीते तो किस्त का फर्मूला है 100 इंटु पी पी को आप पहले से समझ पार है कि पी का मतलब क्या होता है पी का मतलब होता है मुल्धन 100 गुने टी ती मतलब टाइम कहीं कहीं एल्वे रिपर्जेट किया जाता है पलस आर टी इंटु टी माइनस वन बाई टू एकदम ध्यान से एक इंट पॉइंट्स को आप लोग समझा देंगे इवर इग्जाम्पल लेकर भी जब भी किस्त का प् टी का मतलब टाइम प्लस आर टी इंटु टी माइनस वन बाई टू तो जब भी किस्त का कुश्चन हो तो किस्त का कुश्चन ऐसा है नॉर्मली जब आप बनाएंगी यह किताब में देखेंगे तो काफी लंबा दिया होता है जैसे कुश्चन हम आपको दे भी देते हैं तक क्या रहता है इसा और 848 उनुपे की रासी को चार भरस में चुकाने के लिए टीज गल्टू कितना चार वर्ष तोर यह ज़ब चुकाने के लिए कि तने परती बर्ष कितने किस्तों का भुक्ताना करना होगा किस्त की रासी पुछरा है कि क्या हो हो गया यदि ब्याज क कि दर चार परतिसाद बार सिखो ऑब आप जलादियां से देखेंगे यहां पे फाइंड आउट फिट और और फिर तो टी हिए तो पी आर टी अजलादियां से देखें पी का बेलीव दिया है सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप देखें 100 इंटु पी तो 100 इंटु पी बटें 100 इंटु टी प्लस आर्टी आर भी संजोग से चार्य और टी भी चार्य और ती माइनस वन यानी फोर माइनस वन थिरी और वाई सब्सक्राइब करेंगे तो जो भी रासी यहां आएगी जैसे कितना आएगा तो आएगा 200 रुपया वह आप स्वाल कर लेंगी या कर लेंगी ठीक है हमने बस बता दिया आपको इस परकार जब किस प्यादार इस प्रसमत हमको तीन चीजों का मालूम होना चाहिए पी आर और m पता है और टी इप30 अब सवालिrant यहां से डूसरा कुश्शनक्राइब कभी कभी क्या होगा कि कि किस्त का ही माल दी रहेगा किस्त का मान दिया रहेगा R और T दिया रहेगा मुल्दन पूछेगा यानि यहां से दो कुछा जाता है या तो फिर रासी के बारे में आपसे पूछा जाता है या तो फिर किस्त के बारे में आपसे पूछा जाता है तो रासी के बारे में या किस्त के बारे में पूछा जा र किस्त के बाद हम लोग दूसरी टाइप में आते हैं कि दूसरा टाइप क्या है हमारा कि कभी-कभी आप लोग पढ़ते हैं किसी धन्रासी के बारे में आप जैसे कुश्चन आता न कि कोई धन्रासी है जो पांच बर्स में 4% की दर से दुगना हो गया तो या कुछ भी इस तर іє टाइप 2 कोई धन्रासी को क्या बोलते है जी पिरिंसिपल कताः कि कोई धन्रासी ती समय में आर प्रतिसत दर से से में एन गुना हो जाता है क्या हो जाता है इंट गुना हो जाता है तो आपसे कुर्श्यम पूछा जाता है कि बताई had कि वो दर किस दर से यही दर का मान पुषता है तो दर बराबर यानि आप जो आर बराबर आप पढ़ते हैं N गुना हो जाता है तो N-1 ठीक है ध्यान से देखे गाले चाहाँ तो 3-1 दो गुना हो तो 2-1 तो n-1 by t, t आप देख पार है न, t, धंदासिया कोई यहाँ पर जर्गत है नहीं, आपको बोतिया है, नहीं दिया है, उसको मैटर ही नहीं करता, तो r बराबर n-1 by t अच्छी की परतिसत में होता है, इसलिए यह क्या देते हैं, 100, कि आपक्केत, जैसे मालेओची कभी कोई कुश्ट्न आपसे कर दिया जाता है, जैसे हम आपको इसको नहीं कोिटन गरॉट में, जैसे दिया कि कोई धंरासि, डेकिन धंदासि का क्या एक्शांपल लाइन, थे तो दर बराबर वाट, दुगमी हो जाती है, यह एञनि तो आर निकानला होता है तो आर बराबर देखे कितनी गुणी हो जाती यहां दुग नी थी तो 2-1 हो जाएगा ठीक है जैसे कोई कोश्चन भूसता नहीं दस गुणी हो जाएगी तो दस में से गया नौ बटे जो समय दिया गया उसको आप हंडेट से मल्टिप्लाइ कर लेगे अब जो सबाल उठता है हम क्या बोले आप उसका क्रॉस को भी देखेंगे एक तो दर कभी-कभी ऐसा होगा कि नहीं दर दिया रहेगा यह बोल देखा कि कितनी गुणी हो जाएगी यानि न बराबर वाट तो ठीक है न बाबू आप क्या करो आर का मान देदो गया निकल जाएगा यह मैंटर नहीं करता ना कि क्या कोश्चन को समझें यह नहीं है कि कोश्चन के वलार पूछा जा सकता है आप उसके लिए प्रिक्वेशन करेंगे और जैसे से हमारा क्लास आगे बढ़ेगा हम इसी क्लास का क्यूज लेते जाएगे ताकि बच्चे का भी परफामर्स पता चल सेके ठीक है अब आगे आए इसी में जो टाइप 2 है ना इसी में टाइप 3 आथा इसी का वहां पे दो बार गुनी उनी यह सब जो परिक्रिया है ना वो टू टाइमस हो जाता है वहां पे परिक्रिया क्या है कभी-कभी कुश्चन से राइज आप से करता है कि कोई धनरासी टाइक 3 कोई धनरासी टीवन बडस में एनवन गुनी हो जाती है यहां तो एक ही गो था यहां दो आया और क कोई धनरासी टीटू बर्ष में एंटू गुनी हो जाती है तो आप इसमें कभी-कभी क्या करता है टीवन पूछ लेता है कभी-कभी टीटू पूछ देता है कि दिया कोश्चन जैसे एक्जामपल में कोई कोश्चन है तो यहां पर दिया होगा तो हम लोग उसके चर्चक कर दिखे जैसे कोश्चन है कि कोई धनरासी पांच बर्ष में दूगनी हो जाती है तो मैं कोश्चन है तो बताएए कि कि दर पर या चारगुनी हो जाएगी तो तो ठीक है कितने समय में mostly चारगुनी हो जाएगी निटाल सकते आप यहां से तो कितने समय में तो याने यह निकालना है आपको टीटु कितनी को जाएगे चार कूंछrandi कि फिर अभी सिंगल सिंगल होता था तो कैसे बनाते हैं यहां पर आपको T1 या T2 कुछ भी गयाद करा उससे मतलब नहीं है अगर माल लिजे टी टू क्यात करना हो तो वहां पर भी याद कीजिए जितना गुणा होता था उससे एक कम हम लोग करते हैं यहां पर भी करेंगे जैसे कितनी गुणी है चार गुणी तो दिखें पर फर्मूल आजाएगे फिर हम लोग यूज करते है एन 2-1 देखें पर यह यहां पर T1 पूछ लेता ध्यान रखिएगा यहां पर माल लिजे टी वन पूछ लेता तो यहां पर T1 के जगह क्या हो जाता है यानि बास टाइम चेंज हो जाता है जैसे दिखें यहां पर T1 N1 T2 N2 तो आई यह T2 निकाल दीजिए T2 बराबर क्या पढ़ें थे जितना तो यह बहुत मैटर नहीं करता कि यहां पर कुश्चन को किस लेवल तक जाएंगे लेकिन हां अगर दो गुराएगा तो दोनों गुना में अंतर पहले बाद वाला फिर पहले वाला इसी तरीके से आप निकालेगे इतना ही नहीं यहां पर कुश्चन आपसे दरबे भी बाकि यह जो फाक्टर आपको दिख पा रहा हो यह सेम रहता अगर पूछा आर टू यहां प्यार वन अगर यहां प्यार वन तो यहां प्यार टू ठीक है तो आप साथ सामत होंगे बिसे सापेज जब वीडियो दिखेंगे तो कमेंट सेक्शन में आप अपना विचार पूर्दे आखास करके जो कमिया रहती है उसको तो सबसे पाले बताएं ठीक है खुबी आप अपने पास भी रख लें विदिक करती है ठीक आप इसका स्केल सट ले सकते हैं टाइप 3 के बाद आईए टाइप 4 में देखिए जब हम लोग टाइप 4 पी डिसक्स करेंगे यहां पर आप कुश्चन डिल नहीं करेंगे कुश्चन बहुता स्टेंडर्ड है और ऐसा कुश्चन जब भी आता है ना तो लोग यूग आते कि आप इसको डिटेल में बनाओ ऐसे नहीं बनेगा नॉर्मली लेकिन नहीं सब नॉर्मली भी बनेगा ठीक है आप थोड़ा स सस्टान सब confront आए तई सिया Kreisim bad आ हना कि कश्चा जाता है कि कोई धंड़ासी है ठीक है वो क्या होता है कि i car $8 oggi का चेक मत्सित Newton Act सब्लчто की էंड़ासी है जो आप दिसात में की आइधों हो जाता है ठीक है अधी कि हू bracketर के समझलें मानट दूं है और इसी तरीके से यारवन अगर उसी तरीके सखा जाए तो आटू परतिसत पर एटू हो जाता है ऐसा कुश्यन आपको बहुत मिलेगा जब आप इग्जामपल देंगे ना जैसे देखें आप इग्जामपल देखेंगा साथ में काता है कि एक ही समय में कोई धन्राशी 5% ब्याज पर 200 रुप् और यहां पर हम लोग एवन एटू से लिए चुकि यहां पर डबल दबल था ना तो एवन एटू ले लिए अगर सिंगल होता नहीं ले लग जलत परता तो कोई 5% ब्याज पर बाईसो हो जाता है और कता है कि आगे कोस्टन है कि 8% ब्याज पर तैस्सों बीसुर्प्या हो हो जाता है जाता है तो समय क्या होगा संय ब्राबर वाट यहां पे आप समस्य अथे हैं यह कर दफूटing-वाट प्रेटीगल को हाई sobie को आप बीडियो कि अगहां विभ Pent जो फर्मूला होता है देखिए फर्मूला को पले पढ़िए फर्मूला क्या था मिस्रधन कांतर फर्मूला नहीं याद हो कोई दिखत नहीं आप प्रेटिकल देखिए अना तुहां याद हो जाएगा देखें ध्यान से देखेंगा मिस्रधन कांतर और इसकांतर सब जी आपको थीओरी थोड़ा डिपिकल्ट है प्रेटिकल आसान है देखें प्रेटिकल आपको निकालते हैं समय काल्कुरेशन की बात को छोड़िए सर्ककुरेशन यहां पर मुतना नहीं कर पाएंगे समय वराबर क्या बोलें दोनों का अंतर बताईए दोनों का अंतर कितना होगा एक्स डीज़ें दोनों का अंतर ऐसे गुणा है न सर्व देखें ध्यान से मतलब तैस्सोग गुणे 5 कितना हो जाएगा आपको 11,600 अैसा नहीं है आप ऐसे भी गuna करेंगा तो इसे ही करेंगा आपको मो retrouve कि यह मैं समझे के ऐसे करेंगा पैसे भी कि लिए तो कोई दिक्कत नहीं है बस अगर राशी नीगेटिव में आता है तो वो पॉजेटिव में चला जाएगा क्योंकि साधारन ग्याद में कोई भी राशी नीगेटिव में नहीं आते हैं तो 17,600 ऐसे कर लिए आपके confusion के लिए कि ऐसे क्यों नहीं कर सकते बिल्कुल कर सकते और इसको कीजिए तो 235 115 हो गया ऐसे अब बीस पच्छे सो यानी वही 11600 ठीक है अब देख लिजिए आचा यह तो हाँ यह तो हंड्रेड में गुना होगा ना वह तो स्वाइग अब क्या आ 17,600 में 11,600 घटेगा तो कितना आ जाएगा पूरा-पूरा 6,000 आ जाएगा जी एक गार अच्छा सत्र हाँ ठीक है फिल्कुल कंक्लोशन तिरभी आप कर लेंगे आप जानते हैं कि सारी समात के लिए हमें साब बोलेंगे आपको 1010 कैंसिल 6 कितना बार में 2 बार में समय आलवन अगर दिया रहेंगा तो कुछ हम क्या बोलें दोनों का अंतर आप गुने तिर्चाद गुना करके उसको घटा दीजिए और सौसे मुल्टिप्लाइ कर देंगे इसी में दूसरा कुछन भी आता है वह भी आप देख लीजिए कंटेनीव रहने दीजिएगा हम इसको दो टैक मिसले तो बाटे साधाना जातों कि एक क्लास में पुरानी करने इसमें दूसरा क्या आता है आप सामने रख के देखेंगा तो समझ जाएंगा इक्जांपल सिर परागया रेट पूस्ट देगा तीन बर्स में 1380 हो जाता है लेकिन आपको कोई चर्वत नहीं है सथ आप दिमाग में सेंब कर्षेप्ट रखेंगे पांच बर्स में पंदरास हो जाता है ठीक है अब देखें यहां पर क्या देदिया टाइमिंग देदिया लिए टीटू दिया क्या होगा बस वही एटू टीवन और फिर क्या एवन टीटू अगुने सब्सक्राइब निकाला क्या है यह पर्मूला जरूरा आप लिख लिजेगा टाइप फाइव में जाकर कोई प्राबलम नहीं है लेकिन आपके दिमाग में केबल वही चीज बना हुआ है जो प बचेगा 120 बचेगा घटा दीजिए इधर से 13 पचे कितना 65 इधर से भी कर सकते इधर से भी हम पहले बोल दिये ते अब इधर से किजिए 13 पचे आपके दिमाग में यह सेंस आफ यूमरी अर्जिस्ट नहीं होने चाहिए कि यह क्या दिया गया है ठीक है तो यह हम आपका पांस टाइप बच्राइब बताए और रेश्ट आप जो 34 टाइप से हम आपको कल फिनिस्ट करेंगा चुकि पहला दिन का क्लास है तब्यत हमारा भी ठीक नहीं है बहुत अच्छा हम भी नहीं कर पा रहे हैं और फिर से एक बार हम वीडियो समात करने से पहले आप से रिक्विस्ट करते हैं आप वीड वैक्स है जो कंप्लेन है वह आप कमेंट सेक्शन में जाके जो भी बच्चे वीडियो देखेंगे उनका कमेंट सेक्शन में टाइफ होना चाहिए ठीक है यह बाद आप ध्यान से रखिए और कल हम लोगो इसका सकेंड सेशन बना लेंगे और उसके बाद आपको हमबर्द देंगे जो भी होंबर्क आप ग्रूप में बोलेंगे यह कोश्चन बताना है फिर हम लोग उसका वीडियो बनाएंगे ठीक है ठीक है तो इसी तरीके से आप धन्यवाद और घर पे रहिए सुरच्छित रहिए सतर्क रहिए धन्यवाद